लोग रिंदे या जिन उन्हाने सीवर अपने बोर कीते या जिन्दा गंदा पानी या इस हरा जिए लोगो पी रहे या जो सरकार है जो सरकार जो पहले की सरकार थी वो जुम्यवार है जो जहां कब दहक है पहली बार भी हमने जहां कई कई बार बोल चुके हैं पर इनका वका करेंगे नमश्कार स्वागत एकंचन टीव पर जैसे हम जीटी रोड पर अमरिस सर के जीटी रोड से गुजर रहे थे तो हमें यहां पर रोग लिया गया रोकागिन के द्वारा है रिटाइर डियस्पी हैं शोक शर्मजी उनके द्वारा वो कहते हैं कि आप मीडिया से हो हमने कहा कि आप समस्च्या बताइए हम दिखाएंगे तो वह कहते हैं कि यहां पर जोहड हैं वहां पर आपको दिखाता हूं और हालात कितने बत्तर हैं वह दिखाने की कोशिश करेंगे देश्पी साब स्वागत एकंचन टीव पर थैंक्यू तर्याओं से बहुत बहुत त आप देश्प्राइए तो आजे समने यह शप्र यह ते एलग शप्र दूंगा रिए पुटता वादे आए तो आजे पेंड़े लोग करीं दे जिए जिए उन्हाने सिवर अपने बोर कीते यह जिन्दा गंदा पानी आए सारा जी ए लोगों पी रहा है आता आजे सामने सा पानी पानी यहां पर इकठा होता है और यही पानी बोरो के जरीए घरों में नलों में पहुंचता है यही पानी जो गदा पानी है ना यह सबी लोग जो है इसका इस्तेबाल करते हैं और जहां आप खड़े हैं यह में शड़क है जो दर्वार्सा को जाती है यह में शड़क दर्वार्साइब पर जाती है और यहां देखे ट्रेक्टर को कैसे यहां पर जो साधन है उनको कैसे निकलना पड़ता है यहां से कैसे दिक्कते अब गड़े से बचके निकलना पड़ता है जो यहां पर सामाल लेकर गाड़ी आती है बड़ी दिक्कत होती है और अब अब देखते रहीएगा अब दिक्कत आगी वहां से तूटा हुआ है यह गाड़ी नहीं निकल पा रही है त इस घंब करते हैं लोक जो बिवार है जो फूप फिए जो उनको बिमार हो जाएंगे किसको जम्यवार किसको मानते हैं यह सब दिक्कतों का पैप सरकार ती वह जो जम्यवार है जब इतर को बंदा मार जाता है ना काम का कोई सम्शार कार लेने जाते है ना जहां आप खड़े हैं वहां एतरा एतरा पाड़ी तीन तीन फूर पानी हो जाता है यह लोग उसे बीच से जाते है नरक से बत्तर हालात बना दिये गए है जिम्मेवार सरकार हैं, विधायक हैं, किसको मानते हैं? वद्दहायक रहा है पेली वार हमने जहां कई बार बोल चुके हैं पर इनका व्कास करो जह लोग इदर से कैसे नंगेंगे कैसे जए जो मैंका देखो जह वकास है मेन का जी जो दर्बार सा को सरक जारी है इसका हाल किया है अब आपके हाथ में वोट की ताकत है तो क्या बदल लोग है ना वो आपनी वोड का इस बार आम पार्टी के हाक में करेंगे और बदलाव लाएंगे तो क्या आपको लगता है कि आम आदमी पार्टी आएगी और उसके हाथ में वो जिन वो चिराग होगा और वो चिराग घिजेगी उसमें से जिन निकालेगी और सारे वह जोड ठीक कर देगी वह सड़कों को भी ठीक कर दे कि आपको लगता है और ये सभी सभी का लोग करेंगे इस अलाके के घरकर के लोग जो है वो कि आप आपने पास से वो द्वाइभी लोकों को देते हैं वहां डिस्पैसरी भी खोल दिया है उसमें द्वाइभ देते हैं तो अब लगता है कि पंजाब के भी हालात बदलेंगे सूबे में फिर से बहार आएगी बेलकुल जब जो पंजाब आएगा वो पंजाब आएगा जो महारा रंजीस हैं के राज में द्वाइभ देखिएगा हालात कितने बत से बत्तर आप देख सकते हैं यहां पर खड़े होके रिपोर्टिंग करना असान नहीं है बदबू है दुरुगंद है गंदगी है और पीछे भी आप दे पड़े हैं ना तकडी चलेगी ना पंजा चलेगा अब लोग आम आदमी पार्टी को केजरिवाल को वोट करने वाले हैं बदलाव करने वाले हैं और इस 20 फरवरी को कुछ बदलाव होगा कुछ बड़ा होगा इतिहास रचा जाने वाला है क्योंकि अब पंजाब में केजर वाल आम आदमी जाड़ू सिर्फ यही बाते हो रही हैं देखते हैं क्या रहेगा क्योंकि बहुत सारी पार्टिया मैदान में हैं बहुत सारे उम्मीद्वार मैदान में हैं बहुत सारे उम्मीद्वार सीम केंडिडेट भी हैं देखना होगा कि किस के सरपरताच सजेगा और क आ रहेगा कंचन डिवी उसका गवाव बनेगा पूरे पंजाब को 117 की 117 सीटों को हम कवर करेंगे बस आप बने रहेगा और हमें प्यार देते रहेगा हमारे वीडियो को शेर करते जिए लाइक करते रहें कमेंट करते रहें बहुत बहुत धन्यवाद में आपका दोस्त पहुत ये श्पाल कंचो